बिस्मिल्ला रख्मानिर्वाहिम, अस्लाम लेकुम स्टूजिंस, क्लास 9 की 3rd HOT क्लास का Day 4 स्टार्ट हो गया है और अब आपका English का पिरियड है, अब अपनी English की बुक्स निकाल लेजिए जी स्टूजिंस हम लेसन पढ़ रहे थे 10, Drug Addiction और उसका Point No. 5 आज पढ़ेंगे अरधिबली टे कुझ से सहलंुगा है, वीसमिलंस का Igor का वी करिईन का रहतूले कीB1 टेफिंस, क्लास थे और अष्मिल्ठाट और विट्मै वाय ट्राफ। प्रेप्स, कि निज करेविस्ट काजूल kवारे, लेक्ण 2 आची बॉस निकालेकि इक प्रॉपर कॉंसिलिंग मुतासरीन की बहाली में दूसरे जो हैं मुशावराती किरदार और भी चीज़े बहुत से फैक्टर्स जो हैं वो अपना किरदार अदा करते हैं लेकिन प्रॉपर कॉंसिलिंग जो है वो एक सबसे एहम अंसर है और सबसे जादा किरदार अदा करता है the sooner it is done the better it is for the victim जतना जल्द ये काम कर लिया जाए उतना ही मतासरा फर्द के लिए ये बेहतर होता है the counseling process must continue counseling का, मश्वरे का, जो बात सुनने का और अच्छी तरह बात समझाने का जो process है वो जारी रहना चाहिए even after the drug abuser is rehabilitated उसके बात भी जब मतासरा जो फर्द है वो बेहतर हो गया हो और उसने वो छोड़ दिया हो नशा करना वो बहाल हो गया हो ठीक हो गया उसके बात भी ये counseling का process जारी रहना चाहिए because of the dangers of a relapse क्योंके खत्रा ये हो सकता है कि कहीं वो दुबारा पलट ना जाए नशे की तरफ दुबारा से उस तरफ ना चला जाए doctors, family and friends, doctors, खानान के अफराद और दोस्तों को must continue to critically watch मुसलसल देखते रहना चाहिए और बहुत ही जादा कड़ी निगरानी करनी चाहिए उस victim की and console the victim और उस victim से उस मतासरा फर्ज से मुसलसल बाते करनी उसको मशवरे देने चाहिए और उसके साथ साथ रहना चाहिए for better motivation and adjustment ताके उसकी वो बेहतर तरीके से उसको motivate कर सकें उसके अंदर ये जजबा पैदा कर सकें कि उसने दुबारा नशा नहीं करना और वो अपनी उस जो नशा चोड़ने के बाद की सुरते हाल है उसके साथ adjustment करना सीख जाए तो students ये हमारा आज के दिन में पांचवा पॉइंट है जिसके आपको reading कराएगी आप इसको बार बड़ सुनिए ती students आज हमने ये notes का last question बढ़ना है what do you understand by the term counseling the term counseling means the provision of assistance and guidance in resolving personal or psychological problems the term counseling means the provision of assistance and guidance in resolving personal or psychological problems बस इतना सा अंसर है जो आपने आज के दिन में अपनी इंग्लिश की नीट नोट बुक्स पर नोट करना है और इसको आपने जुबानी याद करना है Students आप अपनी इंग्लिश क्राइमर एंड कमपोजिशन की बुक निका लीजिए आपको पता है कि हम page number 80 और 81 कर चुके हैं Present Perfect Tense की हम Transition exercise करे हैं जिसकी base पर हम Past Perfecthando Before Perfect Tense की भी sentences साथ साथ करे हैं Students page number 82 पर Present Perfect Tense के interrogative sentences हैं जुमले अब सवालिया बनाने का क्या तरीका होता है जो rule था उसके मताबिक Helping Verb को जुमले के शुरू में ले जाते हैं तो जुमला सवालिया बन जाता है interrogative बन जाता है मसला ये देखिए क्या तुम काम खत्म कर चुके हो तो इसमें आपको पता है कि have जो है वो होगा helping work तो क्या answer है have you finished your work और अगर ये होता क्या तुम काम खत्म कर चुके थे तो क्या आजाएगा have की जगा बिल्कुल ठीक had आजाएगा had you finished your work और अगर ये होता है क्या तुम काम खत्म कर चुके होगे तो क्या आजाता will you have finished your work जी आप देखिए जुमला कैसे हो जाएगा फिर will आजाएगा जुमले के शुरु में क्योंके आपको पता है वो will have और shall have होता है तो will you have finished your work ऐसे ही आता रहेगा यानि जो भी sentence का बक्या हिस्सा है वो ऐसे ही रहेगा तो आपको pattern बता दिया है मैंने इसी pattern पर आप आप इन sentences की transition करेंगे क्या ये लड़का इम्तिहान पास कर चुका है has this boy passed the examination question mark आता रहेगा था होता तो had आ जाता had this boy passed the examination क्या ये लड़का इम्तिहान पास कर चुका होगा तो क्या आएगा have sorry will this boy have passed the examination इस तरह हो जाएगा ना will this boy have passed the examination और question mark आगे रहेगा तुमने इस आदमी को कहा देखा है where have you seen this man देखा था where had you seen this man देखा होगा तुमने इस आदमी को कहा देखा होगा where will you have seen this man where will you have seen this man ये जुमला थोड़ा different type का है where से start हो रहा है इसनी इसकी ऐसे transition होगी where will you have seen this man आपके दोस ने कब शादी की है When has your friend married? शादी की थी When had your friend married? और future में क्या होगा? शादी की होगी When will your friend have married? When will your friend have married? क्या उसकी बेटे ने आदमी को मार डाला है? Has his son killed the man? डाला था Had his son killed the man? डाला होगा Will his son have killed the man? Will his son have killed the man? आपने डूपते होगा बच्चे को किस तरह बचाया है? How have you saved the drowning child? Drowning child डूपता हुआ बच्चा बच्चाया था How had you saved the drowning child? बच्चाया होगा How will you have saved the drowning child? How will you have saved the drowning child? वैसे ही रहेगा क्या डाकु साफ बच्च के निकल गए है? Have the robberers made good escape? निकल गए थे Had the robbers Sorry, robbers आई है मैंने पहले गलत कहा दिया Robbers आई है क्या डाकु साफ बच्च के निकल गए है? Have the robbers made good escape? निकल गए थे Had the robbers made good escape? क्या डाकु साफ बच्च के निकल गए होंगे? Will the robbers have made good escape? Will the robbers have made good escape? क्या उसने अपनी बेज़ती का बदला नहीं लिया है has he not taken the revenge of his insult लिया था had he not आ जाएगा और लिया होगा will he have not taken the revenge of his insult will he have not taken the revenge of his insult will he have not taken the revenge of his insult क्या अकबर ने अपने फर्स से गफलत नहीं बढ़ती है has अकबर not neglected his duty बड़ती थी had अकबर not neglected his duty गफलत बड़ती होगी will अकबर have not neglected his duty निगलेक्टेड हिस ड्यूटी उन्होंने अपना काम उकमल क्यों नहीं किया है why have they not completed their work किया था why had they not completed their work किया होगा why will they have not completed their work why will they have why will they why will have they why will have they not completed their work तुमने अपनी सारी आमदनी क्यों खर्च कर दी है why have you spent all your income कर दी थी why had you spent all your income कर दी होगी why will you have spent all your income उसने अपनी पहली तक्रीर कहा की है where he has made his maiden speech maiden speech पहली तक्रीर की थी where had he made his maiden speech की होगी where will he where will he made his maiden speech क्या उन्होंने शादी पर आतिश बाजी का मुझाहरा किया है have they displayed firework on the occasion of marriage किया था had they displayed बस्छफ have की जगा had आ जगा बाकी जुमला same रहेगा had they displayed firework on the occasion of marriage किया होगा will they have displayed will they have displayed firework on the occasion of marriage सिर्फ will they have आएगा बाकी जुमला वही रहेगा displayed firework on the occasion of marriage क्या तुमारा भाई पहाड की चोटी पर पहुँच चुका है has your brother reached the top of the hill चुका था had your brother reached the top of the hill चुका होगा will your brother have reached the top of the hill will your brother have reached the top of the hill तो students इस तरह से आपके 15 sentences मजीद कम्प्लीट हो गए interrogative sentences आपने इन में भी तीनों तरह से जुमले बनाना सीखा है present perfect का मैंने आपको यहां से देख कर बढ़ाया है past perfect और future perfect के interrogative sentences बनाने का तरीका बताया है आप इसको बार बार सुनिए और note कीजिए आज भी आपके इस तरह 45 sentences तयार हो जाएंगे और आप इनको जब अच्छी तरह तयार कर लेंगे तो आपको concept समझा जाएगा जब आप actual exercise पर जाएंगे past perfect tense की और future perfect tense की तो आप देखेंगे इसी pattern पर transition होई होगी आपके लिए आसानी हो जाएगी असलाम लेकुम स्टूरेंट्स डेलाइन में आपको welcome कहते हैं और अपना अर्दू का period शूरू करते हैं जिस स्टूरेंट बंद नबर 6 देखते हैं तीन देखते हैं और मैंने आपको पैकल दो बंद पढ़ाए थे आज मैं बाकी तीन बंद भी आपको पढ़ा दूँगी आप लोगों ने ये देखना है कि बंद मैं यहाँ पर बोल रही हूँ आपके पास नोट्बुक होने चाहिए आप इसको लिखें ठीक है और इसके बाद मैं जो meaning बोल रही हूँ इसके बाद हवाला बोलूँगी meaning बोलूँगी मफूम जो है बताऊंगी और आप इसको खुद लिखेंगे और इसके बाद तश्रीक कार कल मैंने आपको समझाया था उस तरीके से तश्रीक करेंगे और आप एक दफ़ा उसका शाय का तारुफ याद कर लें जो हमने नोट से पड़ाया है तो बाकी आप खुद कर सकते हैं और वो इस तर आपने खुद लिखनी है तो देखें हर जा बिचा रहा है सब्जा हरे बिचोने हर जा बिचा रहा है हर जगा सब्जा हरे बिचोने बिचोने कहते हैं बिस्तर को कुद्रत के बिच रहे हैं हरजा हरे बिच्षोने यानि सब्जा जो है जंगलों में हर तरफ हरे बिच्षोने यिन्या हरे बिच्षोने बिच चुके है यनि घास पैदा हो गई है बिचवा दिये है हकने क्या क्या हरे बिचोने और अल्ला ताला ने हर तरफ हरे बिचोने हरे बिस्तर सब्स बिस्तर बिचा दिये हैं क्या क्या मची है यारो बरसात की बहारें यनि आई दोस्तों हर तरफ बरसात ने अपनी बहारें कुछ अबर की सियाही आप इसमें जो फिर अलफाज है साथ सथ बता रही हूँ आचा हवाला मैंने पीछे नहीं बताया आप एक सिंपल एक लाइन लिखते हैं या तो लिखने नजम का नाम बरसाथ की बहारे और शायर का नाम नजीर अकबर अबादी या तो ये हवाला होता है या लिखा जाता है ये बंद नजीर अकबर अबादी की नजम बरसाथ की बहारे से लिया गया है ये भी हवाला लिखने का तरीका होता है तो दोनों में से कोई भी तरीका आप इक्तियार कर सकते हैं बंद लिखें और फिर आप इसका हवाला लिखें और फिर इसका माना लिखें अबर कहते हैं बादल को सब्जों की लेलहाहट कुछ अबर की सियाही अबर का मतलब हुआ बादल यानि कुछ तो हल तरफ सब्जे लेलहा रहे हैं और कुछ आसमान पर काले बादल चा रहे हैं सि पारही गटाएं, सुर्ख और सफेद काही, यानि जो गटाएं हैं, उनका रंग जो है, वो सुर्ख सफेद और काही, काही जो है, सबस रंग को कहते हैं, तो गटाएं का रंग जो है, वो चुक्कि सूरज निकलता है, और कभी सूरज निकलता है, कभी वारश आ जाती है, तो गटाओं का रूप कहीं सुर्ख है कहीं सफेद है और कहीं सब्स हो गया है सब भीकते हैं घरगर ले माह तबे माही माह तबे माही का मतलब है माह कहते हैं चान को और माही कहते हैं मचली को यनि शायर ने यहां पर एक तश्वी इस्तमाल किया की है कि अब वो जो है एक आट जो शायद जो अग्ट फेवी नहीं कहते हैं इसको एक हम इसको यह कह सकते हैं कि सहारा लिया है बहुत खुब्सूरत अन्दाज इध्शियाय कि पिया है कि चांड से लेकर मचली तक हर चीज़ भीग रही है हाला के चांद तो नहीं भीगता ना बादर चांद से तो नहीं आते तो इसमें शायर कहरा है कि हर तरफ सब लोग भीग रहे हैं माह चांद से लेकर माह चांद हो कहते हैं ब माही ब मतलब लेकर उन माही जो है वो मचली हो कहते हैं यह जान से मचली तक दुनिया की हर चीज बीग रही है और यह रंग कौन रंगे तेरे सिवा इलाही तो ए अई लग तेरे सिवा इस तरह के रंग कौन पैदा कर सकता है यह शायर आज ताला की तारीफ कर रहे हैं और के तो अर तरफ वरसाद की बहारें मची हुई है तो ये मैंने आपको अलफाज माना और उसका मफ़ूम बता दिया है इस तरह आप इसको लिख लें आपके पास नोटस है तो उसको देख भी सकते है क्या क्या रखे है या रब सामान तेरी कुदरत बदले है रंग क्या क्या हर आन तेरी कुदरत सब मस्त हो रहे हैं पहचान तेरी कुदरत तीतर पुकारते हैं सुभान तेरी कुदरत क्या क्या मची हैं यारो बरसाद की बहारें वही तरीका क्यार करना है पहले आपने बंद लिखना है इसके बाद अपने हवाला लिखना है फिर इसके बाद हले लुगत लिखना है मैं आपको हले लुगत बता रही हूँ इसमें क्या क्या मुश्किल गुदरत तो अलत अला की जात होती है आन हर लम्हा और इसके बाद सुभान जो है वो अला की तारिफ को कहते है बाकी तो और कोई मुश्किल लवस नहीं है इसके बाद मफूम क्या है कि ए ला तेरी गुद्रत ने क्या-क्या हर तरफ समान बखेर दिये हैं और हर तरफ हर चीज जो है क्या-क्या रंग बदल रही है और बसाथ ऐसी है कि हर तेरी गुद्रत को पैचानते हुए हर बंदा ये हर इनसान ट्रेंट प्रेंट जो है वो मस्त हो रहे हैं और तीतर भी पकार उठते है कि ए आल्ला सुभान अल्ला तुने क्या खुबसूरत मौसम बना दिया है दुनिया को कितना खुबसूरत बनाया है और ये बरसात की भारें हर तरफ लगी हुई है ये आपका मफूम है और शेर्ट तशरी का तरिका जो है मैंने आपको समझा दिया है तो आज की तारीक में आपका ये जो तशरी है बरसात की भारें की ये मुकमन होती है Dear students, now we are proceeding to day 9 of your third class of HODs for the subject of chemistry and today's topic is about electrochemical cell आज को topic क्या है electrochemical cell मैंने आपके chapter पे यहाँ पे कुछ topic skip करके electrochemical cell का topic start किया है लेकिन आपने यह परिशान नहीं होना कि मैं ऐसा नहीं है कि आपको वो topic नहीं पढ़ाऊंगी लेकिन जब आपको यह topic समझ आ जाएंगे तो आपको equation solve करना असान होगा तो अब मैं आपको कुछ electrochemicals के concept दूँगी उसके बाद फिर हम equations को solve करने के तरफ जाएंगे because I want to make this thing more easy for you, even more easier than your book आपके book से भी ज़्यादा easy way में आपको पढ़ाना चाहती हूं ताकि यह chapter आपको और ज़्यादा अच्छा समझ आए इसलिए मैंने पहले electrochemical cell का topic स्टार्ट किया electrochemical cell is a device that convert chemical energy into electrical energy and so on इसको हम क्या कहते हैं electrochemical cell अट्रो chemical cell वो device है जो chemical energy को किस में convert करता है उलेक्ट्रिकल अटर्जी में और similarly electrical energy को किस में convert कर सकते है tightly electrochemical cell अखल सेल दो तरह की है अलेक्ट्रोलेटिक सेल गैल्वनिक सेल तो अब इसको पढ़ते हैं कि Electro-Laytic or Galvanic Cell क्या है Electro-Laytic Cell An Electro-chemical Cell That Uses Electrical Energy To Derive A Chemical Reaction सीधरे लफजों में हम क्या कहेंगे कि Chemical Energy कोई Chemical बनाने के लिए हम Electricity यूज करते है Electricity की मदद से में हम कोई Chemical Brick करते है An Electro-chemical Cell That Uses Electrical Energy To Derive A Chemical Reaction Is God Electro-Laytic Cell तो क्या करता है electrical energy को किस में convert करता है chemical energy में और this it produce through a non spontaneous process non spontaneous process उसको कहते है जो जिसको मसलसल energy चाहिए होती है देखें आपका पंखा चलता है आप उसको electrical energy देते है जैसे electrical energy interrupt वी बिजली गई पंखा बंद हो गया तो वो process क्या है non spontaneous process इसी तरह electrolytic cell को भी मसलसल electrical energy चाहिए होती है electrical energy जैसे ही बंद होगी तो पंखा रुक जाएगा इसका मतलब है कि electrolytic जो cell है वो non spontaneous process के तो चलता है जो galvanic cell है वो ऐसा electro chemical cell है that converts chemical energy into electrical energy is called galvanic cell जो chemical energy को use करता है और electricity बनाता है जो उसमें chemical को use करके हम बिजली बनाते हैं उसको galvanic cell कहते हैं और it is proceed through a spontaneous process ये खुद बखुद होता है एक दफ़ा हम इसको start करते हैं उसके बाद ये खुद बखुद अपना काम करता है इसको बाइर से किसी external energy की ज़रूरे नहीं होती तो ये spontaneous process है ये non spontaneous है और दोनों में redox process हो रहा है यहां भी oxidation reduction हो रही है और वहां भी oxidation reduction हो रही है electrolytic cells या galvanic cell को पढ़ने से पहले दो terminologies हमें clear होना जरूरी है electrolytes and non electrolytes a substance that conducts electricity when it is dissolved in water or in the molten state is called electrolyte ऐसा substance जिसको पानी में mix करें या उसको melt करें, heat करें तो वो electricity conduct करें वो substance जिसमें से electricity pass हो सके जब उसका solution बनाएं, जब उसको पानी में mix करें या उसको melt करें तो वो substance क्या कहलाता है electrolyte a substance that cannot conduct electricity when dissolved in water or in molten state is called non electrolyte और वो substance जो बिलकुल electricity conduct ना करें जब उसको पानी में mix करें या उसको melt करें, उसको heat करें तो क्या कहलाता है non electrolyte असान लफ़ों में क्या मतलब है कि वो substance जो electricity को, बिजली को पास होने दे electrolyte है और ना पास होने दे non electrolyte example देखते हैं हम इसकी electrolyte की KCL sodium chloride NaCL sodium chloride KCL potassium chloride HCL hydrochloric acid and NaOH sodium hydroxide तो बहुत से salts और acids और basis electrolyte होते हैं क्यों क्योंकि वो solution में जाके ions में split हो जाते हैं और वो ions help करते हैं electricity conduct कराने में अगर आप से सवाल पूचा जाए कि sodium chloride electrolyte क्यों है तो आप कहेंगे कि जब हम उसका solution बनाते हैं तो वो ions में split हो जाता है Na positive, C L negative तो positive, negative ions में ketions and ions में convert हो जाता है और non electrolyte like urea, glucose, sucrose, benzene वगरा ये किसमें ये जो हमारे पास substances हैं ये ions में convert नहीं होते इसलिए इन में से electricity conduct नहीं हो सकती क्योंकि ions अविलेबल नहीं होते Electroletic cell अब अगला जो topic हम पढ़ेंगे वो electrolytic cell के बारे में पढ़ेंगे An electrochemical cell in which electrical energy is used to derive a chemical reaction जैसे के पहले आपको बताया is called an electrolytic cell electrolytic cell में electrical energy किसमें convert होती है chemical energy में अब हम इसका sketch देखते है यह आपके सामने figure है और यह किसकी है electrolytic cell की electrolytic cell की construction क्या है कि कोई vessel होती है या कोई tube है जिसके अंदर हम solution डालते है किसका electrolyte का electrolyte में ने आपको बताया है कि जब solution में जाता है तो किसमें तूट जाता है positive or negative ions में जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है positive ions red color में शोओ हो रहे है और negative ions blue तो जैसे हम इसका electrolyte क्या हमने करना है एक हमने vessel या बीकर लेना है और उसके अंदर हमने क्या add करना है electrolyte का solution दो metallic rods हमने लेनी है और उन्हें हमने battery से connect कर लेना है cathode battery के negative terminal के साथ connect है ये sometimes metallic electrodes होती है तो ये electrode जो brown color में इनको हमने solution से dip किया है और किस से connect कर दिया है battery से तो हमें क्या क्या चीजें चाहिए हमें electrode चाहिए हमें vessel चाहिए हमें electrolyte का solution चाहिए one molar और हमें battery चाहिए जैसे हम ये formation करेंगे हम यहां से working भी आपको बताती है battery से हम जैसे connect करेंगे तो anode पे कौन से charge होगा positive तो solution में से कौन move करके anode की तरफ जाएगा negative और cathode पे कौन से charge होगा negative तो solution में से कौन उसकी तरफ मूव करके जाएगा positive क्योंकि opposite charges एक दूसरे को attract करते है तो उसकी construction देखते हैं जैसे कि आपको diagram बताएगी construction of an electrolytic cell an electrolytic cell consist of vessels containing an electrolyte कोई भी electrolyte कह लें MX whatever जो कि हम use करेंगे यहां तो हम symbolical use करें और two electrodes जैसे कि मैंने आपको बताया और एक battery हमें चाहिए काम कैसे करता है ये जैसे कि figure आपको पीछे बताईएए और electron की movement भी शो होते हुए बताईएए कि वो electron's anode से किदर जाते हैं कैथोर्ड की तरफ और जो solution में हमारे पस कैटाइन एनाइन होते है तो anode भी हमेशा क्या होती है oxidation और कैथोर्ड पे हमेशा क्या होती है reduction क्योंकि anode electron lose करती है और वो electron move करके कैथोर्ड की तरफ आते हैं और इसकी example डॉन और नेलसन सेल है upcoming lectures में हम डॉन और नेलसन सेल के बारे में पढ़ेंगे oxidation reaction जो है वो होता है अनोर्ड पे अनोर्ड पे solution में से जो पोस जो हमारे पास होते हैं नेगिटिव आइन वो move करके जाते हैं और वो electron lose करते हैं वो electron travel करके cathode पे आते हैं और positive आइन्स उनको gain क्योंकि cathode पे negative charge है तो solution में से कौन move करेगा positive एनोर्ड पे positive charge है तो solution में से कौन move करेगा negative वो जाके वहाँ पे electron lose करेगा तो नोट पे क्या होगी? ऑक्सिडेशन. वही एलेक्टरॉन कैथोर्ड पे की तरफ मूव करेंगे और वहाँ पे पॉजिटिव आइंज उसको गेन करेंगे तो उसकी क्या होगी? तो एलेक्टरॉलेटिक सेल इसका मतलब है के रिडॉक्स प्रॉसेस के तुरू काम करते हैं. जो मैंने आज आज आपको टॉपिक्स पढ़ाए हैं या आपके नोट्स में क्वेशन 11, 12, 13 है और आपकी बुक में एलेक्टरो कैमिकल सेल, एलेक्टरॉलाइट और एलेक्टरॉल सेल का टॉपिक हैं, बुक्स आपने रिडिंग करनी हैं, नोट से इन कॉस्चिन्स को पढ़ना है, याद करना है और अपनी नोट बुक्स पे लिखना है. जी स्टुडेंट साज हम पेच नबर 99 से नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, पाकिस्तान के पहले वजीर आजम की हैसित से लियाकत अली खान का किरदार, लियाकत अली खान्स रोल एस पाकिस्तान स फर्स प्राइम इनिस्टर, पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अल में मश्रिकी पंजाब के कस्पे करनाल में पैदा हुए अलिगर्ड कॉलिज से बी ए और आक्सफुर्ड यूनिवरसिटी से कानून की डिग्री हासल की आपने 1923 में मुस्लिम लीग में शमूलियत अख्तियार की 1936 में मुस्लिम लीग के जैनरल सेकेटरी मनतखिब हुए ये डेट्स बहुत इंपॉर्टन्ट है और आखरी दम तक काईद आजम के दस्ते रास रहे दस्ते रास दस हाथ को कहते है रास सीदे को यानि राइट हैंड मैं रहे 15 अगस्त 1947 को पाकिस्तान के पहले वजीर आजम बने 16 अक्तूबर 1951 को रावल पिंडी में एक जलसा आम से खिताब करते हुए आपको शहीद कर दिया गया आपने भी शायद देखा हो के एक लियाकत बाग के नाम से एक पिंडी में एक बाग है जहां पर आपको शहीद किया गया था पाकिस्तान की पहले वजीर आजम की हैसियत से लियाकध अली खान ने पंजाब में मुसल्मानों का कतले आम रखाने के लिए पंडित नहरु के साथ सरहधी आलाकों का दोरा किया और इन्सानी खून बहाने की मकरू हरकत से बाज रहने की अपील की पंजाब में दाखिल होने वले महाजरीन के सेलाब को संभालना बहुत मुश्किल मसला था काइद आजम की हिदायत पर आपने पंजाब महाजर कौंसल के चेर्मेन की हैसित से महाजरीन की आबादकारी और उन्हें जरूरियात जिन्दगी की फराहमी के काम की निगरानी की इंतजामी ढांचे की तशकील, माशी जिन्दगी की बहाली, बजट की तियारी, कश्मीर की जंग, दाखली इंदशार पर कंट्रोल और भारत की साज़शों के खिलाफ दिफास में तमाम दरपेश मसायल में काइद आजम कौम और हकुमत की रहनुमाई करते थे लेकिन उनके फैसनों को अमली जामा पहनाने की जिम्मेदारी वजीर आजम लियाकत अली खान पर ही आएद होती थी काइद आजम की वफात के बाद जब कौम के होसले पस्त हो रहे थे और भारती के आदत पाकिस्तान के खिलाफ मसलसल साज़शें कर रही थी तो ऐसे हालात में आप ही कौम के तरजमान और काइद थे आपकी आला काइदाना सलाहियतों की बिना पर कौम ने आपको काइदे मिल्लत का खिताब दिया लियाकत अली खान के एहदे हकूमत में माशी तरगी के लिए भरपूर जिद्दो जहद शुरू की गई आवाम को पाकिस्टानी मसनुआत के फरोग की तरगी दी गई टेक्स्टाइल इंडस्ट्री की तरकी के लिए जहापान से मिशिनरी दरामत की गई और पाकिस्टान इंडस्ट्रियल डिवलिप्मेंट कार्पोरेशन का क्याम अमल में लाया गया आपने 1949 में असेम्बली से करारदाद मकासिद मनजूर कराई और नए आइन की तैयारी के सलसले में बन्यादी असूनों की कमेटी बनाई आपने 1950 में अमरीका का दौरा किया और अपनी तकारीर में अमरीका के आवाम और काईदीन को क्याम पाकिस्टान के पसमंजर से आगाह किया आपने अमरीकी गयादत को पाकिस्टान की दिफाई जरूरियात पूरी करने पर आमादा करने की भरपूर कोशश की इसी तरह आप पहले पाकिस्तानी वजीर आजम थे जिनों अमरीका में पाकिस्तान को रोशनास कराने में एहम किरदार अदा किया लियाकत अली खान की खारजा पॉलिसी में इसलामी मुमालिक के साथ खुशकवार तालुकात काइम करने को बनियादी हैसियत हासल थी आपने तेल को कौमियाने के सलसले में डॉक्टर मुसद्दिक वजीर आजम इरान के एकदाम की हमायत की शाहे इरान ने पाकिस्तान का दौरा किया तो दोनों रहनुमाओं ने मुश्तरका पॉलिसी इक्तियार करने के लिए मुजाकरात किये आपने मगरिबी मुमालिकी मिसर के खिलाफ जारिहत की मुजमत और इंडोनेशिया की आजादी की तहरीक की हमायत की क्याम पाकिस्तान की बाद भारत में हिंदू कौम की तरफ से मुस्लमानों के खिलाफ शदीद अनाद की वज़े से हिंदू मुस्लिम वसादात मामूल बन चुके थे लियाकत अली खान ने इस वसले को हकुमती स्था पर हल करना जरूरी समझा चुनाचे इस सलसले में आपने उनीस वचास में भारत का दौरा किया और लियाकत नहरू मौहिदे पर दस्तखत किये उनीस सो इकावन के वस में जब भारती फोजें पाकिस्तानी सरहत पर जमा हुई तो मुल्क में गहर यकीनी सुरते हाल पैदा हो गई थी आपने कौम का होसला बुलंद करने और इस खत्रे से आगाख करने के लिए मुल्क गीर दौरा किया अब मैं इसका जो कॉस्टन है आपको वो दिखाती हूँ पाकिस्तान के पहले वजीर आजम की हैसित लियाकत अली खान का किरदार वाज़ कीजिए ये आज के दिन पे आपने लॉंग कॉस्टन करना है जो अभी आपने टॉपिक पढ़ा है वो एस इस भी इस का अंसर लिखा जा सकता है और आपको मैं नोट से भी इस का अंसर पढ़ा देती हूँ जी स्टुडिंट्स ये नोटस में इस कॉस्टन का अंसर देख लीजिए हेडिंग के साथ है वजीर आजम की हैसित से लियाकत अली खान का किरदार पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अली खान एक मतوازन जहन और धीमे इसका डाल ने लिखा वाप लिख लीजिए धीमे मिजाज के और मिजाज भी चलने ठीक है इस तरह भी लिखा जा सकते हैं मिजाज के सियास्तदान थे आप हिंदुस्तान मश्रिकी पिंजाब के अलाके करनाल में 1896 में पैदा हुए सरहदी आलाकों का दोरा पाकिस्तान के पहले वजीर आसम की हैसित से लियाकत अली खान नहरू के साथ पंजाब में मुसल्मानों का गतल आम रुकवाने के लिए सरहदी आलाकों का दोरा किया और हिंदू तखरीबकारों को मुसल्मानों का खून बहाने से बाज रहने की अपील की मोहाजरी लिए की आपादकारी हिंदूस्तान से हिईरत करके पंजाब में आने वजए तादाद में मोहाजरीं की आपादकारी बहुत मुषकल मसल्ऻा था काईद आज़ाजम मुहमद अली जिना की हिदायत पर आपने यहां पर एड़ कर लीजे आपने पंजाब का बेबी इदर लिख लिए पंजाब महाजर कॉंसल ये दो दफ़ा कॉंसल लिखा वा है सेकंड टाइम वाला कार दीजे महाजर कॉंसल के चेर्मेन की हैसित से महाजरी की आबादकारी में गहरी दिल्चस्पी ली और महाजरीन को रहाइश अद्वियात वगेरा जैसी जरूरियात जिन्दगी फराहम करने के काम की निग्रानी की नजम-नसक की तशकील मुलक के इंतशामी ढाँचे की तशकील माशी जिन्दगी की बजट की तेयारी बे और जीम होगा बजट की तियारी, दाखली इंतिशार पर काबू पाना, कश्मीय की जंग और भारती साज़शों के खिलाफ दिफाई, अमली जामा पहनाने के लिए आपने दिन रात महनत की काइदे मिल्लत का खिताब काइदे मिल्लत का खिताब काइदे आज़म मुहमद दिजिना की वफात के बार पाकिस्तान एक नाज़ग दोर में शामल हो गया था और कौम के हौसले पस्त हो रहे थे भारती हुक्मरान पाकिस्तान के खिलाफ मसलसल साज़शे कर रहे थे तो आप ने उस्मुश्किल दौर में पाकिसान की सलامती के मभाफ़िज रहे आप कौम के मुखलिस काइद और तरजिमां थे मुखलिस काइद और तरजिमां थे पाकिसानी मसनूपाद का फरोग लियाकत अलीखा के एहदे हुकूमत में मुलकी माशी तरकी के लिए एक्दामाद किये गए पाकिसानी आवाम को अपनी मसनुआत के फरोग की तरगी दी गई आपने टेक्स्टाइल इंडस्ट्री की तामीर तरकी के लिए जापान से मशिनरी दरामत की अमरीका में पाकिसान को रोशनास कराना लियाकत अलीखा पहले पाकिसानी वजीर आजम थे जिन्होंने अमरीका में पाकिसान को रोशनास कराने में रोशनास कराने में एहम करदार अदा किया आपने 1950 में अमरीका का दौरा किया और अपनी तकारीर में अमरीकी काइदीन और आवाम को क्याम पाकिस्तान के पसमंजर से आगाह किया लियाकत अलीखा की खारजा पॉलिसी में इसलामी मौलिक को बन्यादी हैसियत हासल दी आपने इसलामी मुमालिके साथ बहुत अच्छे तालुकात काइम किये शाहि एरान ने पाकिस्तान का दौरा किया आपने मिस्र के खिलाफ मगरिबी मुमालिकी जारियत की पुर्जोर मुझमत की और इंडोनेशिया की आजादी की तहरीकी भरपूर हिमायत की हिंदू मुस्लिम फसादाद पर कंट्रूल क्याम पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान में हिंदू मुस्लिम फसादाद मामूल बन चुके थे भारत में हिंदू कौम की तरफ से मुस्लमानों के खिलाफ शदीद नफरत पाई जाती थी लियाकत अली खाने हिंदू मुस्ने फसाद को हकुमती स्था पर हल करने की कोशश की इस मकसद के लिए आपने 1950 में भारत का दोरा किया और इस तरह लियाकत नहरु मौहिदा हुआ कौम को होसला भारती फौजे 1951 के वस्थ में जब पाकिसानी सरहतों पर जमा हुई तो मुल्क में गहर यकीनी सुरत इहाल पैदा हो गई आपने कौम का होसला बुलंद करने और दुश्मन के खतरनाक अजायम से आगाह करने के लिए मुल्क की दोरे किये तो स्थूजेंस इस तरह आपका ये कॉस्चन आज मुकमल हुआ इसको आज ही आप अपनी नोट बुक्स पर नोट कीजे और इसको जबानी याद कर लीजे